Hi friends, welcome to Nisha's passion. Friends, मैं हूं निशा और आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक बेबी प्रोडक्ट रिलेटेड वीडियो लाई हूं। एक्चुअली हम पेरेंट्स को ना बहुत कुछ नहीं पता होता है और हम लोग ना धीरे-धीरे ही एक्सपीरियंस करते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक टूथपेस्ट का रिव्यू, जिस टूथपेस्ट को मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रही हूँ मेरी बेटी के लिए, तो सोचा क्यों ना मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो देखिए, oral hygiene maintain करना बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर छोटे बच्चों की बात करें वो तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम अभी से ध्यान नहीं देंगे तो बाद में जाके प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगी how to maintain the oral hygiene of a baby and कौन सा टूथपेस्ट एंड टूथब्रश मैं यूज़ करती हूँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मैं मेरी बेटी के लिए कौन सा टूथपेस्ट एंड टूथब्रश यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यूज़ करती हूँ LuvLap Naturals baby dent toothpaste, जो कि 12 मंथ्स प्लस के लिए है। तो देखिए ये 100% नेचुरल है क्योंकि इसमें है प्लांट बेस्ड फार्मूला जो इंश्योर करता है बेस्ट डेंटल हाइजीन। ये एक fluoride free and S L S free toothpaste है जिसमें है एलोवेरा जो गम को सूद करने में हेल्प करता है एंड कूलिंग इफेक्ट देता है। ये टूथपेस्ट एडिक्टिव फ्री है and it can removes and prevents formation of plaque and bacterial growth, जिसके वजह से ना एक शाइनी वाइट टीथ हमें मिलता है। तो अभी मैं बात करूंगी इसके फ्लेवर्स के बारे में। तो देखिए ये बबल फ्रूट फ्लेवर में है एंड, uh, दूसरा फ्लेवर्स भी अवेलेबल है, I think strawberry flavours available है, बट ये फ्लेवर ना मुझे बहुत पसंद है एंड फॉर्चुनेटली मेरी बेटी को भी बहुत पसंद है ये बबल फ्रूट फ्लेवर। तो देखिए अभी बात करते हैं इसके कॉस्ट के बारे में। तो देख सकते हैं आप ये 100 ग्राम का पैक है एंड इसका जो प्राइस है ना मैं आपको एक बार दिखा दूं, इसका प्राइस है 178 रुपीज़, इसका एमआरपी है 178 रुपीज़। सो आप समझ सकते हैं कितना अफोर्डेबल एंड रिजनेबल है ये टूथपेस्ट। इसका 50 ग्राम का पैक भी अवेलेबल है, आप परचेस कर सकते हैं। तो अभी ना बात करते हैं इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में। तो देखिए ये टूथपेस्ट ना ऑनलाइन अवेलेबल है, आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट कहीं से भी इसको परचेस कर सकते हैं। अदरवाइज आप ऑफलाइन भी किसी स्टोर में जाके परचेस कर सकते हैं। तो बाय the way मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगी, आप वहां से भी परचेस कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखा देती हूँ टूथपेस्ट कैसा है। तो देखिए इस तरह का एक ट्यूब में आता है एंड जिसको ना ऐसा सील क्या होता है, तो सील को ऐसे ओपन करना है, रिमूव करना है इसको एंड इसके बाद ही आपको टूथपेस्ट देखने को मिलेगा। तो ये वाइट कलर में है एंड इस टूथपेस्ट का टेक्सचर कैसा है, इसको यूज़ कैसे करना है मैं आपको बता दूंगी डिटेल्स में। तो उसके पहले ना देख लेते हैं LuvLap का टूथब्रश, जिसको मैं अभी मेरी बेटी के लिए यूज़ कर रही हूँ।
तो देखिए ये है LuvLap panda kids toothbrush and इसको बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन किया हुआ है ताकि बच्चे अच्छे से इसको यूज़ कर पाए। एंड इसका जो डिज़ाइन है ना वो भी बहुत क्यूट है। एंड ये टूथब्रश ना 18 मंथ प्लस बच्चों के लिए है। तो अभी मैं इसको समायरा को देती हूँ एंड देखती हूँ समायरा का रिएक्शन कैसा है। तो अभी आप देख सकते हैं समायरा बहुत खुश है न्यू टूथब्रश लेके एंड बहुत हैप्पी भी है एंड मुझे ओपन करने के लिए बोल रही हैं। तो चलिए मैं इसको ओपन करके आप लोगों को दिखाती हूँ एंड समायरा को देती हूँ। तो देखिए इस तरह का पैक में आता है, जिस पैक को ओपन करना बहुत इजी है। यहाँ पे देखिए कुछ कट दिया हुआ है, तो इसको ना ऐसे प्रेस करते ही ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं समायरा कैसे जंपिंग कर रही है, वो बहुत ही एक्साइटेड है न्यू ब्रश को लेके। तो चलिए मैं अभी इस पैक को ओपन कर लेती हूँ एंड आप लोगों को दिखा देती हूँ टूथब्रश कैसा है। तो सबसे पहले देखिए इस टूथब्रश का बेस में सक्शन कैप है, जिसके वजह से ये टूथब्रश स्टैंड हो पाता है। तो इसके वजह से ना आप इस टूथब्रश को कहीं पे भी रख सकते हैं स्टैंड करके फॉर बेटर हाइजीन। एंड इसमें जो ब्रिसल्स है उसको आप देख सकते हैं एक प्लास्टिक का कवर से कवर किया हुआ है, जिसके वजह से ये ब्रिसल्स हमेशा प्रोटेक्टेड रहते हैं। और मैं आपको बता दूं ये जो ब्रिसल्स है ना बहुत ही सॉफ्ट ब्रिसल्स है। मुझे तो पता ही नहीं था कि इतने कम दाम में इतने अच्छे ब्रिसल्स मुझे मिल जाएंगे। एंड ब्रश के जो ओवरऑल क्वालिटी है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि एक क्यूट सा ब्रश है, डिज़ाइन बहुत अच्छा है जो बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करता है एंड ब्रिसल्स भी सॉफ्ट है। इसका जो एमआरपी है ना फ्रेंड्स, इसका एमआरपी है फिफ्टी नाइन रुपीज़। तो चलिए अभी मैं दिखा देती हूँ इस टूथपेस्ट को एंड टूथब्रश को यूज़ करके कैसे ब्रश करना है। मैं ना अच्छे से ब्रश को धो लिया है थोड़ा सा गर्म पानी यूज़ करके। एंड अभी ना मैं इस टूथपेस्ट को टूथब्रश में लगाऊंगी और बहुत ही कम क्वांटिटी में लगाऊंगी, क्योंकि छोटे बच्चे हैं तो बहुत ज़्यादा टूथपेस्ट के कोई ज़रूरत नहीं है। और टूथपेस्ट अगर बहुत ज़्यादा हो भी गया तो भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये टूथपेस्ट ना बहुत ही अच्छा टूथपेस्ट है, क्योंकि इसको अगर बच्चे स्वालो भी कर ले तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए अभी मैं समायरा को दे रही हूँ एंड समायरा ना खुद से ब्रशिंग करना स्टार्ट कर चुकी है। उसको ना ब्रशिंग करना बहुत अच्छा लगता है एंड वो खुद से करती है। सो, uh, मैं कभी-कभी हेल्प करती हूँ but most of the time Samaira अकेले एंड खुद से ब्रश करती है। मैं यहाँ पे देखती हूँ समायरा ब्रश कैसे कर रही हैं। तो फ्रेंड्स अभी बात करते हैं बच्चों के oral hygiene maintain करने के लिए हमें क्या-क्या फॉलो करना होगा। First and most important thing तो ये है कि दिन में दो बार ब्रश करवाना होगा, एक बार मॉर्निंग पे सुबह उठने के बाद और दूसरी बार रात को सोने से पहले। और अगर बीच में खाना खाए या फिर कुछ ऐसा खाए जो दांत में फंस सकता है, उस टाइप के खाना खाने के बाद भी आप ब्रशिंग करा सकते हैं। तो समायरा को ना चॉकलेट खाने के बाद भी ब्रशिंग करने का हैबिट है, क्योंकि वो दांत में चॉकलेट फंसा रहना उसको पसंद नहीं है।
दूसरी बात यह है कि ब्रश करवाने से पहले ना हमें एक अच्छा सा टूथब्रश चूज़ करना चाहिए। अगर एक साल से पहले का एज है बच्चों का तो आप फिंगर ब्रश यूज़ कर सकते हैं और एक साल से ज़्यादा है तो आप ऐसा टूथब्रश यूज़ कर सकते हैं जिसमें बहुत ही सॉफ्ट ब्रिसल होना चाहिए, क्योंकि बच्चों के जो गम्स है वो इस टाइम में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं एंड जो टीथ होता है वो धीरे-धीरे निकल आता है ना, तो इस टाइम पे हमें ऐसा ब्रश देना चाहिए ताकि बच्चे ना अच्छे से ब्रश कर सके, कोई प्रॉब्लम ना हो। और हमें ना एक अच्छा सा टूथपेस्ट चूज़ करके बच्चों को देना है जो कि बच्चों के लिए 100% नेचुरल हो एंड 100% सेफ हो। क्योंकि देखिएगा बच्चे ना हमेशा टूथपेस्ट स्वालो कर लेते हैं। कुछ-कुछ बच्चों को तो गार्गल करना नहीं आता है, तो कुछ-कुछ बच्चों को अच्छे से रिंस करना नहीं आता है, तो इस वजह से भी बच्चे स्वालो कर लेते हैं। और कुछ-कुछ बच्चों को तो टूथपेस्ट स्वालो करना ही अच्छा लगता है, टूथपेस्ट का टेस्ट ही अच्छा लगता है। तो हमें ना कुछ ऐसा टूथपेस्ट बच्चों को देना चाहिए जिसको ना स्वालो करने से भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसलिए मैं यूज़ करती हूँ LuvLap Naturals Baby Dent ToothpasteLuvLap, जो कि 100% नेचुरल है एंड प्लांट बेस्ड फार्मूला से बना है। तो इसको आप टेंशन फ्री होके यूज़ कर सकते हैं। मैं तो बिल्कुल टेंशन फ्री होके यूज़ करती हूँ। समायरा कभी-कभी इसको स्वालो कर लेती है एंड इसका टेस्ट ना समायरा को बहुत पसंद है, तो समायरा ब्रशिंग भी एंजॉय करती हैं। तो हमें ना मेक श्योर करना होगा कि हम अच्छा सा टूथपेस्ट चूज़ करके, टूथब्रश चूज़ करके बच्चों को दें, ताकि बच्चे ना ब्रशिंग को एंजॉय करके करें, क्योंकि ये हैबिट हमेशा हमें साथ में लेके चलना पड़ेगा। तो एंजॉय करके करना ही बेटर है, फोर्सफुली नहीं। So friends, I hope you like this video, और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है सो प्लीज़ दूसरे पेरेंट्स के साथ शेयर कीजिए। Stay happy and healthy. See you again in the next video. Bye bye.